दोस्तों, इस वीडियो के अंदर देखेंगे हम ethics in public and private relationship. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पब्लिक रिलेशन की बात करते हैं। एथिक्स के बारे में आपको पता है, एथिक्स सेंस है राइट एंड रॉन्ग की। राइट एंड रॉन्ग को डिफरेंशिएट करने के लिए वेरियस थ्योरीज वगैरह, जो बिलीफ सिस्टम एंड जो भी चीज़ें यूज़ की जाएंगी उसको हम एथिक्स के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। अब प्राइवेट और पब्लिक लाइफ की अगर बात करते हैं तो उसके बारे में हम देखेंगे। सबसे पहले पब्लिक रिलेशन की बात करते हैं। पब्लिक रिलेशन आपके क्या हो सकते हैं, जो आप जैसे बॉस के साथ में एम्प्लॉय, आपकी जहाँ पर आप रह रहे हो वहाँ पर आपके फ्रेंड्स वगैरह, मीन्स जहाँ पे आप नौकरी करने के लिए जाओगे वहाँ पे आपके फ्रेंड्स वगैरह, तो पब्लिक जो रिलेशन होते हैं उनको आप इनहेरिट नहीं करते अपनी चॉइस के अनुसार। वो बॉस वगैरह आप चूज़ नहीं कर सकते। जहाँ जिस कंपनी में आप काम करने जाओगे वहाँ पे आपको बॉस मिलेगा अपने तरीके वाला। और ये लार्ज नंबर ऑफ पीपल हो सकते हैं। आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है अगर उसमें मान लो पाँच सौ पर्सन है तो वो ज़्यादा हो सकते हैं। उसके अलावा आप किसी लोकल आते जाते समय सब्जी वाला या कोई भी पर्सन जिसके साथ में आपका रिलेशन मेंटेन होता है उस टाइम, तो पब्लिक रिलेशन के अंदर उसको बोल देंगे। और ये ईजी होते हैं ब्रेक करने के लिए। जैसे आपका बॉस वगैरह उसने निकाल दिया, आपने कोई गलती की तो आपका रिलेशनशिप टूट जाएगा, पब्लिक रिलेशनशिप टूट जाएगा। और आप इसको इस ये वाले जो रिलेशन है इनको मेंटेन इसीलिए करते हो ताकि आपको रिस्पेक्ट मिले, अटेंशन मिले, पावर मिले, अथॉरिटी मिले। मटेरियलिस्टिक आपके बिलीफ होते हैं, मतलब इसमें ऐसा नहीं होता कि आप अपने बॉस को प्यार करते हो तो आप नौकरी करोगे। आपको नॉर्मल अपना काम है, आपको पावर, अथॉरिटी, मनी चाहिए, रिस्पेक्ट चाहिए, तो आप उसके लिए बॉस के साथ में जुड़े हुए हो। तो बॉस के साथ में आपका एक रिलेशन है। और आपको पीपल जो हैं अलग अलग टाइप के मिलेंगे, डिफरेंट उनके टेम्परामेंट होंगे, डिफरेंट उनका करेक्टर होगा बात करने के लिए। आप उनको चूज़ नहीं कर पाओगे कि मतलब वो आपकी तरह हों, तो वो अलग अलग टाइप के मिलेंगे। और जो ड्यूटीज़ होंगी, जो आपके ऊपर काम होगा वो एक्सटर्नली इम्पोज्ड होगा। जैसे बॉस के द्वारा कुछ काम दिया हुआ है, कंपनी जिस कंपनी में काम कर रहे हो या पब्लिक सेक्टर में काम कर रहे हो, उस सेक्टर के जो इथिक्स होंगी वो आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। जैसे all India civil service rule के कंडक्ट होंगे, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट, वो सब आपको फॉलो करने पड़ेंगे जब आप पब्लिक रिलेशन के अंदर होंगे। और अगर आप इनको फॉलो नहीं कर सकते तो आपकी जॉब वगैरह छूट सकती है। जो भी आपका रिलेशनशिप होगा बॉस के साथ, एम्प्लॉय के साथ में, वो टूट सकता है और आपको सज़ा भी हो सकती है। अब पब्लिक रिलेशनशिप की क्या महत्वपूर्ण, क्यों इंपॉर्टेंट है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल और ड्यूटी कोई लॉ के वगैरह बनाई हुई उसको फॉलो करने में हेल्प करते हैं। जैसे आप किसी पब्लिक सेक्टर के अंदर में वर्क कर रहे हो, गवर्नमेंट के अंदर में, एसबीआई के अंदर वर्क कर रहे हो या किसी और सेक्टर में वर्क कर रहे हो, तो जो भी ड्यूटी आपको बताई होगी कॉन्स्टिट्यूशन ने या सरकार ने जो लॉ पास करके आपको बनाया होगा उसको आप परफॉर्म करोगे। उसके अलावा स्टेट की जो पावर होती है, जो सरकार की पावर होती है, वो पब्लिक जो इंस्टीट्यूशन होते हैं, पब्लिक ऑफिस होते हैं, उनके थ्रू वो अपनी पावर को चैनलाइज करते हैं। जैसे जो वेरियस उनके पी एस यूज़ होंगे या अदर उनके ऑफिस डिपार्टमेंट वगैरह होते हैं, उनके थ्रू अपनी पावर को चैनलाइज करते हैं। तो अगर आपके पब्लिक रिलेशनशिप अच्छे हैं सबके साथ में तो आप एक प्रोडक्टिव पर्सन होंगे। पब्लिक रिलेशनशिप वगैरह अच्छे होने के लिए आपको काफ़ी सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे आप इम्पार्शियल होने चाहिए, जो foundational value of civil service थी वो सब चीज़ें आपके अंदर होनी चाहिए, तभी आप पब्लिक रिलेशन मेंटेन कर पाओगे। अगर मान लो आप काफ़ी झूठ बोलते हो, दूसरों को बेवकूफ़ बनाते हो, इक्वलिटी का प्रिंसिपल फॉलो नहीं करते, इम्पार्शियलिटी का प्रिंसिपल फॉलो नहीं करते करते एम्पैथी नहीं है आप में, तो जो आपका रिलेशनशिप होगा, रिलेशनशिप कैसे हो सकता है यहाँ पे, मान लो आप एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, रिलेशनशिप होगा आपका बॉस के साथ में, अदर एम्प्लॉय के साथ में और जो आपका क्लाइंट है उसके साथ में। अब अगर आप अच्छे से व्यवहार नहीं करते, आप करप्ट हो, उसका क्या मतलब होगा, आपके जो क्लाइंट होंगे वो भी आपसे परेशान होंगे, बॉस भी हो सकता है आपसे परेशान हो, और ये भी आपको अच्छे से ट्रीट नहीं करेंगे क्योंकि उनको पता है कि आप करप्ट हो। तो पब्लिक रिलेशनशिप अगर आपके अच्छे हों तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन अच्छे से वर्क करती है। तो ये इंपॉर्टेंस है हमारे पब्लिक रिलेशनशिप की। और जितने ज़्यादा आप हायरार्की में, आप अपने ऑफिस के अंदर में जितने ऊपर आप बैठे हो चैनल के ऊपर, उतनी ज़्यादा आपके पास में पावर होगी। जितनी ज़्यादा आपके पास में पावर होगी उतना ही आप डैमेज कर सकते हो सिस्टम को अगर आप गलत तरीके से व्यवहार करोगे, आपकी आपकी पब्लिक रिलेशन अच्छे अच्छे नहीं है। फिर अगर फोर्थ की बात करते हैं, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ होती है जब सभी एम्प्लॉय एक गोल के लिए काम करते हैं, वो अच्छे से वर्क कर रहे हैं, उनके बीच में ट्रस्ट है, क्रिएटिविटी लेके आ रहे हैं वो, और वहाँ पे किसी भी तरीके के जेंडर इशू या कोई और इशू नहीं होते। तो ये कुछ फ़ायदे थे पब्लिक रिलेशनशिप के। यहाँ पे कुछ प्रिंसिपल फॉलो किए जाते हैं अगर आप पब्लिक रिलेशनशिप के अंदर हो। यहाँ पे मान लो केस स्टडी आई आपको ऑफिस वगैरह की या स्कूल की या किसी भी टाइप की, तो ये सब चीज़ें काम आ सकती हैं। उसके अलावा डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है इसके ऊपर। तो गाइडिंग प्रिंसिपल क्या होने चाहिए आपके पब्लिक लाइफ में, खुद को कैसे कंडक्ट करें, क्या किया जाए खुद के, जब भी आप ऑर्गेनाइजेशन में जाओ तो एक्चुअल में कैसे व्यवहार करना चाहिए, आप कंपनी में भी हो, एमएनसी के अंदर कैसे व्यवहार करो। फर्स्ट, इम्पार्शियलिटी, किसी का भी भेदभाव ना किया जाए किसी के साथ, इक्वालिटी होनी चाहिए, ऑटोनॉमी वाला प्रिंसिपल, जस्टिस इंडिपेंडेंस वाला प्रिंसिपल। इसमें आप मेन याद कर सकते हो फाउंडेशनल वैल्यूज़, तो फाउंडेशनल वैल्यू को आप डाल सकते हो इसके अंदर में। रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो भी आप एक्शन लोगे उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लोगे, दूसरों को अच्छे से ट्रीट करोगे, इक्वालिटी होगी, किसी के साथ में गलत नहीं करोगे, तो वो सब आपको फॉलो करनी चाहिए जब आप पब्लिक लाइफ के अंदर हो। उसके बाद आती है प्राइवेट रिलेशन। तो पब्लिक लाइफ बाहर वाली लाइफ, प्राइवेट वाली अपने घर वाली लाइफ, तो इसमें जो रिलेशनशिप होते हैं वो इनहेरिट करते हैं, इनको आप लेके आते हो जैसे आपके मदर फादर, और ये चॉइस के साथ में भी हो सकते हैं, कुछ बिना चॉइस के भी होते हैं रिश्ते। जैसे आप नॉर्मल आपका जो फ्रेंड होगा वो आप चॉइस के साथ में भी उसको बना सकते हो, कोई आपका जो मेन दोस्त होगा, बेस्ट फ्रेंड वगैरह, उसको आप चॉइस के साथ में, आपका पार्टनर जो होगा फ्यूचर पार्टनर, उसको आप बना सकते हो अपनी चॉइस से। कुछ अपने आप आएंगे जिसके अंदर में पेरेंट्स आ जाएंगे, कज़न वगैरह आएंगे, रिलेटिव वगैरह आएंगे, वो तो आपको ऑटोमेटिक मिलेंगे, उसमें चॉइस नहीं होगी। लेकिन आप लव मैरिज करोगे, अरेंज मैरिज करोगे, फ्रेंड कैसे बनाओगे, वो सब आ जाएंगे इसके अंदर में, आपकी चॉइस के अंदर में। ये काफ़ी स्मॉल नंबर ऑफ ग्रुप होता है, जैसे 500 नंबर पर्सन की आपकी कंपनी थी तो पूरा आपका पब्लिक रिलेशनशिप हो सकता है। यहाँ पे स्मॉल ग्रुप होगा, आप न्यूक्लियर फैमिली में रहते हो, जॉइंट में रहते हो, उस हिसाब से होगा। और अगर इनमें कोई प्रॉब्लम भी हो, बॉस तो आपको निकाल सकता था, या आप बॉस हो तो आप दूसरे को निकाल सकते हो, लेकिन यहाँ पे रिलेटिवली आपके रिलेशन जो है वो स्टेबल रहते हैं। और इन रिलेशनशिप को आप पावर लेने के लिए या अथॉरिटी के लिए नहीं बनाते, इनको आप इंटीमेसी, लॉयल्टी, लव, अफेक्शन, ये सब चीज़ें लेने के लिए ये रिलेशन आप बनाते हो। और आप जो हो ऐसे पर्सन के साथ में जो प्राइवेट रिलेशनशिप होते हैं, जैसे आप अगर मदर फादर के साथ में हो, पेरेंट्स के साथ में हो, तो धीरे धीरे करके आप उनका नेचर वगैरह वो काफ़ी समय से उनके साथ रहने के कारण आपके और उनके नेचर के अंदर में कंपेटिबिलिटी होती है, वैल्यू सिस्टम सेम सेम होते हैं, ऑफिस के अंदर कुछ भी हो सकता है। तो ये इन दोनों के बीच में डिफरेंस आता है। ऊपर से जो ड्यूटीज़ थी उसके अंदर में जो ड्यूटी थी, जो हमारा पब्लिक रिलेशन था उसके अंदर जो ड्यूटी थी वो लॉ के द्वारा बनाई गई थी या रूल एंड रेगुलेशन जो किसी ऑर्गेनाइजेशन ने बनाई है उसके अनुसार आपको ड्यूटीज़ दी गई हैं। यहाँ पे वॉलंटरी आप खुद करोगे। अगर आपका कोई दोस्त खतरे के अंदर है या कुछ और चीज़ें हैं उनमें सेल्फ इम्पोज्ड होगा ये इनफॉर्मली, इसमें कोई लॉ के ऊपर नहीं है कि आपको अपने पेरेंट्स की मदद करनी पड़ेगी, कोई लॉ वगैरह नहीं है। वो आप अपने लव के अनुसार, अपने फ्रेंड्स लव्ड वन, अपनी मर्जी के अनुसार आप उसको देखोगे आप। और अगर आप फेल भी होते हो फिर भी फिर भी हो सकता है कि आप आपका रिलेशन इंटैक्ट रहे, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। दूसरे वाले अगर ऑफिस का वर्क अगर आप अच्छे से नहीं कर सकते तो उसमें निकाला जा सकता है। और आपके हमारे एक्शन जो है इसमें इंटरनल कंट्रोल ज़्यादा उससे गाइडेड होते हैं। और इसके अंदर में उसके अंदर में तो हमारे जो बाहर वाले लॉज थे, इनकम टैक्स वाला लॉ हो गया या अदर प्रिवेंशन ऑफ करप्शन वाला लॉ, वो इंप्लीमेंट होते हैं। लेकिन पर्सनल रिलेशन में प्रिवेंशन ऑफ करप्शन वगैरह इंप्लीमेंट नहीं होता। वहाँ पे आपके पर्सनल लॉ जिसमें bigamy, property right, maintenance of parents, wife, children, वो सब लॉ इसमें एप्लीकेबल होते हैं। तो ये था दोनों के बीच में डिफरेंस। अब आपको ये समझने की आवश्यकता है कि एक आपका घर के अंदर रिलेशन, एक आपका घर से बाहर रिलेशन। तो एक्चुअल के अंदर में आप पर्सन तो एक ही है, अब वही घर के अंदर आएगा वही बाहर जाएगा, तो एक्चुअल में कोई ऐसा डिफरेंशिएशन है भी घर वाली लाइफ में या बाहर वाली में, प्राइवेट रिलेशन या पब्लिक रिलेशनशिप या दोनों जुड़े हुए हैं। तो ऐसा बोल सकते हो कि इंडिपेंडेंट भी उनको रखा जा सकता है अगर आप मॉडरेट तरीके से लाइफ अपनी जी रहे हो। लेकिन काफ़ी सारी सिचुएशन के अंदर में दोनों के अंदर कोई सेपरेशन नहीं होती। जैसे पर्सन अगर बैंकरप्ट बन जाता है, दिवालिया अगर हो जाता है, वो अपना लाइफस्टाइल के कारण वो मौज मस्ती के अंदर उनको उड़ाता है, तो उसका मतलब जो अगर आप गवर्नमेंट के अंदर कोई अच्छी सी पोस्ट पे काम कर रहे हो तो उसका मतलब यही होगा कि आप उस टाइम रिश्वत लेने के लिए ज़्यादा ससेप्टेबल होंगे। फाइनेंशियल डिस्ट्रेस वाला जो पर्सन होगा, जो बैंकरप्ट होगा, वो मोर लाइकली होगा कि वो ब्राइब वगैरह एक्सेप्ट कर ले, क्योंकि वो देखेगा ब्राइब लेने से मुझे ज़्यादा फायदा होगा इस टाइम, यूटिलिटेरियन प्रिंसिपल के अनुसार। इसीलिए प्राइवेट पर्सन जो है, जब वो पब्लिक लाइफ के अंदर, मीन्स आपकी प्राइवेट जो लाइफ है वो आपकी पब्लिक लाइफ को अफेक्ट करती है। और सेम आप ऐसा भी लिख सकते हो कि पब्लिक लाइफ जो है आपकी प्राइवेट लाइफ को इफेक्ट करती है। कई बार अगर आप पब्लिक लाइफ के अंदर टेंशन के अंदर हो तो वो आपकी प्राइवेट लाइफ को भी अफेक्ट करती है, वहाँ की चीज़ें अफेक्ट करती हैं हमारी प्राइवेट लाइफ को भी। तो इनमें कुछ खास डिफ्रेंशिएशन नहीं है, हालांकि हमें डिफ्रेंशिएशन करनी चाहिए, लेकिन फिर भी हमें दोनों को अच्छे से मेंटेन करना पड़ेगा। ऐसा नहीं आप पब्लिक लाइफ में काफ़ी अच्छे और प्राइवेट लाइफ में आपकी काफ़ी ख़राब हालत है, वो आपको देखना पड़ेगा। और ऑफन आपने देखा होगा जज जो हैं रेस्क्यू कर लेते हैं अपने आप को, अगर केस उनका रिलेटिव वगैरह का आता है तो उसको रेस्क्यू कर लेते हैं, उससे वो अपनी पब्लिक और प्राइवेट जो रिलेशन हैं उनको मेंटेन करके रखते हैं। उसके अलावा बात करते हैं कोई डिफरेंस है मॉरलिटी पब्लिक लाइफ के अंदर में या प्राइवेट लाइफ के अंदर में। तो हमने देखा पीछे हम प्रिंसिपल फॉलो कर रहे थे इम्पार्शियलिटी का, इक्वालिटी का, जस्टिस का, foundational value civil service, empathy वगैरह फॉलो कर रहे थे। इसमें क्या फॉलो करेंगे, प्राइवेट लाइफ के अंदर होता है मेन जो प्रिंसिपल फॉलो होता है वो होता है principle of affinity. Principle of affinity बोलता है कि इसके अंदर हमें आप ऐसा नहीं बोल सकते सब इक्वल हैं, तो आपकी फैमिली कैसे बनेगी? अपनी फैमिली को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, अपनी सोसाइटी को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, अपनी डिस्ट्रिक्ट को ज़्यादा तवज्जो दी जाएगी, अपनी स्टेट को ज़्यादा तवज्जो दी जाएगी। ये ह्यूमन का नेचर होता है। अगर आप इसमें इक्वालिटी बोलोगे तो उससे आपका पब्लिक लाइफ रिलेशन में तो इक्वालिटी होनी चाहिए सबके साथ में, आप इम्पार्शियल रहोगे, लेकिन इसमें पार्शियलिटी चल सकती है। वो आपका परिवार की बात है तो आप अपने परिवार के प्रति पार्शियल हो सकते हो। तो इसमें माना जाता है फिलोसफर के द्वारा कि यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ एफिनिटी अप्लाई होता है, यहाँ पे इम्पार्शियलिटी वगैरह नहीं दिखा सकते आप। अगर आप वो दिखाओगे तो उससे हो सकता है कि आपका रिलेशन वगैरह मेंटेन ना रहे। जैसे अगर दो बच्चे डूब रहे हैं सी के अंदर में और एक उनमें से आपका है, तो उसमें ऐसा नहीं कि आप जाओगे और दूसरे के बच्चे को बचा लोगे, तो वो एक बैड आइडिया होगा। उसके अनुसार आप अपना परिवार भी खो सकते हो, फैमिली वाले भी आपको बोलेंगे। तो वैसी सिचुएशन में आप अपने बच्चे को बचा सकते हो, तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है अगर आप प्राइवेट लाइफ के अंदर हो। अब मान लो आपको केस स्टडी आती है कि एक प्लेस के ऊपर आग लगी हुई है, वहाँ पे एक प्लेस के ऊपर आपका कोई रिलेटिव वगैरह है और यहाँ पे हमारे पास में एक और पर्सन है, कोई दूसरा पर्सन है, तो उसके अंदर आप किसको बचाना पसंद करोगे? तो अगर आपको उसमें नहीं बताया गया कि आप क्या कौन से ऑफिस वगैरह में होल्ड कर रहे हो, पब्लिक सर्वेंट हो या क्या हो, जनरल पर्सन होगा तो ऑब्वियस सी बात है अपने रिलेटिव को आप बचाओगे, तो वो नॉर्मल सी बात है। वहाँ पे भी लिखोगे तो एग्जामिनर को भी पता लग जाएगा कि बेवकूफ़ बना रहा है। लेकिन अगर आपको बोला जाता है आप एक पब्लिक ऑफिसर हो, तो आप फिर काफ़ी सिचुएशन देखोगे यहाँ पे कि किसको बचाना ईजी है, किस किसका कितना फ़ायदा हो सकता है, उस टाइप से आप देखोगे। अगर आप पब्लिक ऑफिसर भी हो और उसके बाद भी बोलते हैं आपका एक रिलेटिव यहाँ पे है और एक पर्सन यहाँ पे है, जैसे आपकी मदर यहाँ पे और एक पर्सन यहाँ पे, सिर्फ आप एक को बचा सकते हो, किसको बचाओगे? <clears throat> तो आप वहाँ पे जस्टिफाई कर सकते हो कि मदर को बचाओगे। लेकिन यहाँ पे अगर ज़्यादा एग्जांपल लगा दी कि यहाँ पे सौ पर्सन है, वहाँ पे एक पर्सन है, तो फिर आप बोल सकते हो कि सौ पर्सन को बचाएंगे। अगर इक्विवेलेंट बोला प्राइवेट पब्लिक लाइफ में भी तो भी आप उतना ही बचाओगे। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रस्ट की इंपॉर्टेंस। पब्लिक और पर्सनल लाइफ के अंदर ट्रस्ट की क्या इंपॉर्टेंस होती है। तो ट्रस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है किसी भी लाइफ को, रिलेशनशिप को मेंटेन करने के लिए। पब्लिक लाइफ के अंदर में भी जिन पर्सन से आप डील करोगे, ऑफिस के अंदर डील करोगे, अगर आप ट्रस्ट वर्दी पर्सन हो तो आपको माना जाएगा कि ये पर्सन करप्ट होने वाला नहीं है, आपके ऊपर ट्रस्ट किया जाएगा लोगों के द्वारा, आपकी बातों को वैल्यू किया जाएगा और आपके वर्ड जो आप बोलोगे उनको फॉलो किया जाएगा। और ट्रस्ट जो एक इंपॉर्टेंट क्वालिटी होती है, अगर आपके ऊपर लोग ट्रस्ट करेंगे तो आपको एज अ लीडर वो देख सकते हैं। और पर्सनल रिलेशन के अंदर भी उनको मेंटेन करना इम्पॉसिबल है ऑलमोस्ट बिना ट्रस्ट के। अगर आप झूठ बोलते हो बार बार तो एक अच्छा रिलेशन मेंटेन करना काफ़ी मुश्किल है। इकोनॉमिक ग्रोथ भी डिपेंड करती है ट्रस्ट के ऊपर। जो कंपनियां, जिन कंपनी का जो वर्क कल्चर है वो काफ़ी अच्छा है, उनके अंदर लोग इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं। जैसे टाटास की बात करते हैं तो उनमें इन्वेस्ट करना लोग पसंद करेंगे, फॉरेन इन्वेस्टर भी, बिकॉज उनको ट्रस्ट है उनके ऊपर कि अगर कुछ प्रॉब्लम भी होगी तो भी ये देख लेंगे, उसमें हमें ये देखने की आवश्यकता नहीं होगी कि कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट की बात करेंगे। ये ट्रस्ट के ऊपर काम करती हैं, अपने एम्प्लॉय के साथ में ट्रस्ट के अंदर होती हैं, उनकी काफ़ी ख्याल रखती हैं प्रोविडेंट फंड के तौर के ऊपर और काफ़ी सर्विस देती हैं। तो ट्रस्ट से ही हमारी इकोनॉमी चलती है।
अब ट्रस्ट वर्दी बनने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको खुद पे ट्रस्ट करना पड़ेगा। अगर खुद से आप अनरियलिस्टिक प्रॉमिस बनाओगे तो थोड़े दिन बाद आपको खुद ही पता लग जाएगा। जैसे मान लो आप काफ़ी झूठे प्रॉमिस बना रहे हो कि दस घंटे डेली पढ़ना होगा, उसके बाद एक दो दिन अगर आप दस घंटे नहीं पढ़े तो उसके बाद अपना खुद लग जाता है पता। उसके बाद आप बड़ी बड़ी बातें कितनी भी करते रहो, धीरे धीरे करके आपका मोरल नीचे चला जाएगा और फिर आप दस घंटे क्या आठ घंटे भी नहीं पढ़ पाओगे। तो एक बात तो अपने ऊपर ट्रस्ट करना और अनरियलिस्टिक प्रॉमिस नहीं बनाना। दूसरा, वॉक द टॉक. जो भी आप प्रॉमिस वगैरह बनाते हो उससे पहले आप थिंक करो कि एक्चुअल में उसको पूरा कर सकते हैं या नहीं, या आप ऐसे ही बना रहे हो किसी को खुश करने के लिए थोड़े टाइम में बोल दिया, किसी ने आपको बुलाया कितने बजे आना चाहिए और आप उसके लिए झूठ बोल रहे हो कि हाँ ठीक है उतने बजे मिल जाएंगे, और उसके बाद जब फ़ोन आएगा तो उसके बाद बोलेंगे कि नहीं उसके बाद में मिलते हैं दो घंटे बाद, फिर उसको बेवकूफ़ बनाते हैं। अपनी इंटीग्रिटी मेंटेन करके रखना, अपने इंटरेस्ट को सुपीरियर नहीं बनाना ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट के, अगर आप पब्लिक ऑफिस में काम कर रहे हो। और ऑनेस्ट, ऐसा नहीं कि आप एक पर्सन के साथ में ऑनेस्ट होंगे दूसरे के साथ डिसऑनेस्ट होंगे, तो उससे ऐसा जैसे मान लो कई बार आपकी नई नई दोस्ती आई किसी दोस्त के साथ में, उसके साथ काफ़ी ट्रस्टवर्दी हो और वो दोस्त देखता है कि वो दूसरे पर्सन के साथ में काफ़ी झूठ बोलता है, तो उससे आपको देखना चाहिए कि वो पर्सन अगर उनसे झूठ बोल रहा है तो कल को थोड़े समय बाद आपसे भी झूठ बोल सकता है। तो पर्सन को ट्रस्टवर्दी बनने के लिए ये सब क्वालिटी होनी चाहिए, आपको लाई नहीं करना चाहिए, कंटिन्यूसली इसको ट्रूथ बोलना चाहिए, क्योंकि हमने देखा है कि जो हमारा कोई भी एक्सीलेंस की अगर बात करते हैं उसके वो हैबिट होती है, जैसे एरिस्टोटल ने बोला कि एक हैबिट होती है, हैबिट बनाते हैं हम, हम हैबिट हमारी ज़िंदगी को डिसाइड करती हैं, तो हमें ट्रुथ की हैबिट डालनी चाहिए। और अगर आप एक आधा लाई भी बोल देते हो, कई बार झूठ बोल देते हो, तो उससे आपका फ्रेंड लव्ड वन उनसे ब्रेकअप हो सकता है। उसके अलावा आप अपनी लाइफ को अगर सिंपल रखोगे, जितने ज़्यादा डिज़ायर होंगे उतना आपको झूठ बोलने की टेंडेंसी ज़्यादा होगी। जितने ज़्यादा आप अपने आप को स्ट्रेच करोगे अलग अलग डायरेक्शन के अंदर में अपने डिज़ायर को, एक गाड़ी भी ले लेंगे, घर ले लेंगे, पावर ले लेंगे, उतना ज़्यादा आपको उसके लिए वर्क करना पड़ेगा। वो बेसिकली आप उतना ज़्यादा स्लेव बनते जाओगे अपने डिज़ायर के लिए, और स्लेव जो है कुछ भी कर सकता है डिज़ायर को पूरा करने के लिए। उसी तरीके से अपने अगर कंट्रोल के अंदर होंगे, एक सिंपल लाइफ जिएंगे, तो आपको ये सब चीज़ें करने की आवश्यकता नहीं होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.